जी हां दोस्तों जो बड़ी खबर आरी आपको बता दें तट्य जिलों में चकरवाद विपरजोई ने तबाही माचाना शुरू किया आपको बता दें तूफानी चकरवाद विपरजोई गुरुवार साम को गुजरात तट्य लाकों में टकराना शुरू कर दिया है भारतिय मौसों उभाग ने बताया कि बेहत गंबीर चक्रवाती तूफान अभी 115-125 किलोमेटर के रफ्ता से सुराष्ट और कच के तड़ पर पहुँच रहा है बताया जा रहा है कि तूफानी चक्रवात को जखाव पूर तक पहुचने में दो घंटे लग सकते हैं और ये पिर करिया 5-6 घंटों तेक चलेगी दिल्ली मोसमिभाग के महनदेशक डाक्टर मरत्किंज महपात्री ने बताया कि तड़ से टकराने के बाद चक्रवात आगे बढ़ जाएगा वहीं 15 जून से 100 जून तकी चक्रवात पुरी तरीके से समाथ हो जाएगा आसंगा जताय जा रही कि इतने ही समय में 30 एलाकों में काफी नुकसान हो जाएगा कुछ इस्तानों पर तूफान की लहरों से 3-6 मिटर तक उची जा रही है तड़ के किनारे के मिटी और घुस के घरों की पुरी तरीके से नेस्टोने की समभावना जताय जा रही है जबकि इस्ताई कंक्रीट संचारकों और पक्के भावनों के छती गरास्तोने की समभावना है आयमडी के निविन्नम बुलेटेन के नुसार तट्यों से टकराते समचा करवात विपरजोय का स्पीड 50 से 60 किलोमेटर प्रतिगंटे की था लेकिन अब इसकी रफ्तार 125 से 150 किलोमेटर प्रतिगंटे की समभावना है कई लाकों में काफी तेजवारी बारे सो रही है तो वहीं कई तट्ये लाकों में काफी तेजवाय चल रही है मिली खबर के नुसार जामनगर के कई लाकों में पेल उखड़ गए है नुकसान की रिपोर्ट अभी आनी है इस तुफान की किंदर का व्यास लगवग 50 किलोमेटर बताया जा रहा है